ये कह सकते हैं कि COP UNIVERSE के लिए ये बड़ी खबर है, क्योंकि देखो रोहित शेट्टी का जो प्लान है उस अकॉर्डिंग एक आर्टिकल है उसमें ये भी लिखा गया है कि SINGHAM AGAIN के बाद एक वो इंटरव्यू जो था उसमें रोहित शेट्टी ने ये ज़रूर बोला है कि LADY SINGHAM का जो कैरेक्टर है, Deepika Padukone plays pivotal role in Singham 3 and now he has plan to develop stand alone film around her character Shakti Shetty. ये भाई मैं आपको बहुत पहले बोला था कि इसका प्लान ही ये होगा कि SINGHAM AGAIN के बाद ये बनाएगा LADY SINGHAM, वो साइड बाय बनाएगा। देयर इज़ हाई चांस कि अगर SINGHAM AGAIN सक्सेसफुल होती है तो सिम्बा 2 बनेगी और उसके बाद ही सूर्यवंशी 2 बनेगी। तो उसने इस आर्टिकल को लेके हिंट भी दिया है, लेकिन LADY SINGHAM उसका शायद नेक्स्ट प्रोजेक्ट हो सकता है अलॉन्ग विद गोलमाल। जी हाँ दोस्तों, this is the planning. So SINGHAM AGAIN के बाद COP UNIVERSE का क्या, तो बहुत सी फिल्में हैं। आ, उसने टाइगर श्रॉफ के कैरेक्टर को लेके नहीं बोला है, लेकिन कि कोई स्पेशल फिल्म उन, उस पर बन सकती है एट प्रेजेंट, क्योंकि उसका पूरा फोकस है SINGHAM AGAIN के बाद। अगर मैं सिर्फ COP UNIVERSE की बात करूँ और गोलमाल को साइड में रखूँ तो ऑब्वियसली वैसे तो गोलमाल बनने वाली है आ, LADY SINGHAM के ही साथ इक्वली बनेगी वो, थोड़ा सा 6-7 मंथ आगे पीछे। पर COP UNIVERSE की ही बात करनी है तो आई थिंक SINGHAM AGAIN के बाद सिम्बा 2 या फिर सूर्यवंशी 2। अब देखते हैं कि सूर्यवंशी के कैरेक्टर का रोल कितना बड़ा है या फिर एंड क्या होगा SINGHAM AGAIN का, उस पर डिपेंड करता है कि सिम्बा 2 बनेगी या सिंग, आ, सूर्यवंशी 2 बनेगी। जैसे क्लू मिल जाएगा आपको, जैसे सिंघम का कैरेक्टर जो है एंड में जो चैलेंज देता है सूर्यवंशी में, तो अब देखते हैं क्या होता है। और ऑब्वियसली अब वो जो क्लैश होने वाला है Maidaan और बड़े मियाँ छोटे मियाँ, उसका असर पड़ेगा, वो तो बात की बात है। पर मुझे लगा कि SINGHAM AGAIN की जो अपडेट आई है स्पेशली LADY SINGHAM फिल्म की, तो आपके साथ शेयर करूँ। आपको क्या लगता है उस क्लैश का बहुत बुरा असर पड़ेगा या नहीं? BoneyKapoor और YRF ने तो भाई बहुत बड़ा ही गेम खेल लिया ऐसा मुझे समहाउ लग रहा है। क्या लगता है आपको COP UNIVERSE का फ्यूचर? कमेंट्स में बताइए।